हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है एक नए वीडियो में। प्यारे दोस्तों, अभी अभी आपके विश्वविद्यालय बोले तो BNMU से बहुत ही बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। जी हाँ, B A B S C B com part one वाले बच्चे कई महीनों से इंतज़ार कर रहे थे अपने एग्जाम का, तो फाइनली इंतज़ार की घड़ी खत्म हो चुकी है। आपके विश्वविद्यालय बोले तो BNMU के द्वारा B A B S C B com part one का exam program, exam centre list, practical exam centre तथा प्रैक्टिकल एग्जाम डेट जारी कर दी गई है। आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को स्टेप बाय स्टेप आपका exam routine, exam centre list समझाने वाला हूं। तो प्यारे दोस्तों, शुरू से लेकर अंत तक हमारे साथ बने रहोगे, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। माना कि आपने यदि एग्जाम रूटीन देख भी लिया है, फिर भी इस वीडियो को अवश्य देखना ताकि आपके मन में जो भी कन्फ्यूजन हो वो कन्फ्यूजन आपकी दूर हो जाए, ठीक है। और यहाँ पर आपको सभी ऑनर्स पेपर के तथा सब्सिडरी पेपर के सजेशन भी मिलने वाले हैं, जो कि अनुभवी प्रोफेसरों के द्वारा काफ़ी गहन अध्ययन के बाद सजेशन तैयार किए गए। इन सजेशन में टॉप टेन क्वेश्चन दिए गए हैं, वही टॉप टेन क्वेश्चन आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट पूछे जाएंगे दोस्तों। तो चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, ठीक है। मैं आप लोगों से विश्वास दिलाता हूँ कि यहीं से सारे सवाल पूछे जाएँ।
प्यारे दोस्तों, वीडियो प्रारंभ करने से पहले एक ज़रूरी सूचना दे दूं, ठीक है। ये जो कमेंट आप स्क्रीन पर देख रहे हो, इस तरह के कमेंटों की संख्या हज़ारों में छात्रों ने किया है। इसमें साफ साफ लिखा गया है, सर आप जो सजेशन एवं नोट्स हम लोगों को प्रोवाइड करवाते हो उसी से सारे सवाल एग्जाम में छपते हैं। तो प्यारे दोस्तों, यदि आप भी ग्रेजुएशन की सीरियसली पढ़ाई करना चाहते हो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि यहीं से सारे कंटेंट, सारे महत्वपूर्ण कंटेंट सिर्फ और सिर्फ इसी चैनल के माध्यम से आप लोगों को बिल्कुल निःशुल्क में दिया जाता है, सभी ऑनर्स पेपर एवं सब्सिडरी पेपर का। तो उम्मीद करता हूं आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लिए होंगे। अब वीडियो की ओर हम लोग रुख करते हैं, आइए प्रारंभ करते हैं।
सबसे पहले मैं आप सभी छात्रों को ये जानकारी दे दूं, पार्ट वन का आप में से कुछ छात्रों ने अभी तक एग्जाम फॉर्म नहीं भरा, तो उन्हें फिर से विश्वविद्यालय के द्वारा मौका दिया गया है, ठीक है। तो आप सभी जो है चौदह दिसंबर से लेकर सोलह दिसंबर तक विलंब शुल्क के साथ अपना परीक्षा फॉर्म ऑनलाइन भर ले, ठीक है। आप सभी भर ले ऑनलाइन, ये सबसे आखिरी मौका दिया गया है, इसके बाद आपको कोई मौका नहीं मिलने वाला है। तो सबसे पहले हम लोग एग्जाम रूटीन को काफ़ी बारीकी से समझेंगे, फिर एग्जाम सेंटर लिस्ट को देखने का काम करेंगे, फिर एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का काम करेंगे, ठीक है। तो प्यारे बच्चों, देख सकते हो ये है डिग्री पार्ट वन का एग्जाम रूटीन। जैसा कि आप सभी यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर डेट भी देख सकते हो, बाईस ग्यारह दो हज़ार बाईस को ही जो है ये पब्लिश कर दिया गया था, परंतु आप लोगों के पास पहुँचते पहुँचते जो है ये तेईस नवंबर हो चुका है। तो यहाँ पर देख सकते हो, देखो सभी बच्चे पहली बार ग्रेजुएशन की परीक्षाएं दे रही हैं, दे रहे हैं, तो उन्हें थोड़ा समझने में परेशानी होगी, परंतु मैं आपको यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप समझाने का काम करूँगा आपका एग्जाम रूटीन। तो प्यारे दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हो ऑनर्स पेपर जी हाँ, आपने ऑनर्स पेपर सभी बच्चों ने रखा होगा। तो यहाँ पर ऑनर्स पेपर को इस परीक्षा रूटीन में चार ग्रुप में बांटा गया है, ठीक है। चार ग्रुप में, group A, group B, group C, group एवं एवं ग्रुप सी, ग्रुप डी। तो यहाँ पर चार ग्रुप में बांटा गया है, देख सकते हो आप सभी। ग्रुप ए में जो है हिस्ट्री को रखा गया है, ग्रुप ए में हिस्ट्री को रखा गया है, फिलोसफी, एनिशियंट इंडियन हिस्ट्री, इसके बाद म्यूजिक को रखा गया है। कुल मिला के पांच ऑनर्स पेपर को जो है ग्रुप ए में रखा गया है। ग्रुप बी में प्यारे बच्चों sociology, economics, rural economics, Hindi, Maithili, इसके बाद English, Sanskrit, Urdu, Persian and Bengali को रखा गया है। ग्रुप सी में political science, psychology, geography, home science, anthropology को रखा गया है। ग्रुप डी में physics, chemistry, botany, zoology, mathematics, mathematics, arts एवं साइंस दोनों वाले बच्चे रखे हैं ऑनर्स पेपर में, ठीक है। इसका geology, statistics, science and arts, इसके बाद कॉमर्स। ग्रुप डी में ये सारे सब्जेक्ट हैं। आप लोगों की परीक्षाएं जो है दो सिटिंग में होंगी, ठीक है। दो सिटिंग में आप लोगों की परीक्षाएं होंगी। पहली सिटिंग जो है साढ़े नौ बजे से सुबह साढ़े नौ बजे से लेकर दोपहर साढ़े बारह बजे तक। दूसरी सिटिंग जो है दोपहर डेढ़ बजे से लेकर शाम साढ़े चार बजे तक, ठीक है। और आप लोगों की परीक्षाएं जो है इक्कीस दिसंबर से प्रारंभ होने वाली है, ठीक है। इक्कीस दिसंबर से प्रारंभ होने वाली है। इक्कीस दिसंबर को फर्स्ट सिटिंग में ग्रुप ए वालों का पेपर वन होगा, यानी कि ग्रुप ए में कौन आता है, history, philosophy, ancient Indian history, music वाले बच्चे ग्रुप ए में आते हैं। ग्रुप ए वालों का जो है 21 दिसंबर को एग्जाम है, पहला पेपर पहली सिटिंग में, ठीक है, जैसा कि आप सभी यहाँ पर देख पा रहे हो। इसके बाद ग्रुप बी वालों का पहला पेपर है दूसरी सिटिंग में 21 तारीख को, यानी कि 21 दिसंबर को। फिर 22 तारीख को कोई परीक्षा नहीं है, 22 दिसंबर को कोई परीक्षा नहीं है, 23 दिसंबर को परीक्षाएं हैं। 23 दिसंबर को ग्रुप सी वालों का पहला पेपर होगा फर्स्ट सिटिंग में। इसके बाद ग्रुप डी वालों का पहला पेपर होगा तेईस तारीख को सेकेंड सिटिंग में, ठीक है। इसके बाद तेईस के बाद डायरेक्ट सत्ताईस तारीख को एग्जाम है। सत्ताईस तारीख को जो है ग्रुप ए वालों का दूसरा पेपर होगा फर्स्ट सिटिंग में। इसके बाद ग्रुप बी वालों का दूसरा पेपर होगा सेकंड सिटिंग में सत्ताईस तारीख को, ठीक है। उनतीस दिसंबर को भी एग्जाम है। उनतीस दिसंबर को ग्रुप सी वालों का दूसरा पेपर होगा फर्स्ट सिटिंग में। इसके बाद उनतीस दिसंबर को ग्रुप डी वालों का दूसरा पेपर होगा सेकेंड सिटिंग में, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं, ऑनर्स पेपर को समझने में कोई दिक्कत नहीं है। यदि दिक्कत है तो फिर भी मुझे आप कमेंट करके पूछ सकते हो। प्यारे दोस्तों, हम बात कर लेते हैं यहाँ पर आप सभी बच्चों ने सब्सिडरी सब्जेक्ट को रखा होगा, ठीक है, सभी ने सब्सिडरी को भी रखा होगा। तो सब्सिडरी की परीक्षाएं जो है इकतीस दिसंबर से प्रारंभ है, इकतीस दिसंबर से प्रारंभ है। ये परीक्षाएं भी दो सिटिंग में चलेंगी। पहली सिटिंग सुबह साढ़े नौ बजे से दोपहर साढ़े बारह बजे तक, दूसरी सिटिंग दोपहर डेढ़ बजे से लेकर शाम साढ़े चार बजे तक, ठीक है। तो यहाँ पर बात कर ले रूरल इकोनॉमिक्स।
जो है इकतीस दिसंबर को रूरल इकोनॉमिक्स की परीक्षाएं होंगी फर्स्ट सिटिंग में। इसके बाद पॉलिटिकल साइंस की परीक्षाएं होंगी इकतीस दिसंबर को सेकंड सिटिंग में, ठीक है। इसके बाद मैथ की परीक्षा, जो बच्चे मैथ रखे हैं सब्सिडी में उनकी परीक्षाएं होंगी फर्स्ट सिटिंग में तीन तारीख को, तीन जनवरी को, तीन जनवरी को, ठीक है। और तीन जनवरी को सेकेंड सिटिंग में साइकोलॉजी तथा जूलॉजी की परीक्षाएं होंगी, ठीक है। इसके बाद पाँच तारीख को भी परीक्षाएं हैं, पाँच जनवरी को फिलोसफी होगी फर्स्ट सिटिंग में, इसके बाद हिस्ट्री होगी सेकेंड सिटिंग में, ठीक है। इसके बाद सात जनवरी को सोशियोलॉजी होगी फर्स्ट सिटिंग में, इसके बाद इकोनॉमिक्स होगी सेकेंड सिटिंग में सात तारीख को, फिर केमिस्ट्री की भी परीक्षाएं होंगी। दस जनवरी को होम साइंस जियोलॉजी की परीक्षाएं होंगी फर्स्ट सिटिंग में, इसके बाद ज्योग्राफी की परीक्षाएं होंगी सेकंड सिटिंग में दस जनवरी को। इसके बाद बारह जनवरी को भी परीक्षाएं यहाँ पर देख सकते हो, हिंदी, उर्दू, इंग्लिश, बंगाली, संस्कृत, पारसियन, ये सब सारे सब्जेक्ट बारह तारीख को फर्स्ट सिटिंग में होने वाली है। इसके बाद सेकंड सिटिंग में बारह तारीख को म्यूजिक की परीक्षाएं होंगी, बोटनी, फिजिक्स की परीक्षाएं होंगी। इसके बाद प्यारे प्यारे दोस्तों सोलह जनवरी को भी परीक्षाएं, सोलह जनवरी को एनिशियंट इंडियन हिस्ट्री जो बच्चे रखे हैं उनका ही उनकी परीक्षाएं हैं। इसके बाद अरबी हिंदी साइंस वालों के बच्चे के लिए है ग्रुप डी का, जी हाँ, फर्स्ट सिटिंग में। इसके बाद अरबी हिंदी कॉमर्स ग्रुप डी वालों का जो है यहाँ पर है फर्स्ट सिटिंग में। इसके बाद सेकंड सिटिंग में अरबी हिंदी आर्ट्स वालों ग्रुप ए और ग्रुप बी वालों का है, ठीक है, यहाँ पर देख सकते हो। इसके बाद सब्जेक्ट हिस्ट्री, इसके बाद ancient Indian history, music, sociology, economics, rural, ये सारे सब्जेक्ट की परीक्षाएं जो है सेकंड सिटिंग में सोलह तारीख को है, ठीक है प्यारे दोस्तों। इसके बाद अट्ठारह जनवरी को जो है अरबी हिंदी ग्रुप सी वालों का है, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हो ग्रुप सी में कौन कौन से हैं, तो यहाँ पर देख सकते हो। या इसके बाद प्यारे दोस्तों यहाँ पर सारी जानकारी दी गई, इसमें कहीं आपको समझने में प्रॉब्लम हो तो मुझे कमेंट करके पूछ लेना। तो इसके बाद जो बच्चे आरबी नॉन हिंदी रखे हैं उन, उनकी परीक्षाएं बीस तारीख को जो है फर्स्ट सिटिंग में होंगी साइंस वालों की। इसके बाद बात कर ली यहाँ पर आरबी नॉन हिंदी जो बच्चे आर्ट्स में रखे हैं उनकी परीक्षाएं बीस तारीख को सेकंड सिटिंग में होंगी। तो आप लोगों को उम्मीद है कि यहाँ तक समझने में कोई परेशानी नहीं हुई होगी। और इसके बाद हम लोग सेंटर लिस्ट,
दोस्तों एग्जाम सेंटर लिस्ट देखने से पहले हम लोग यहाँ पर प्रैक्टिकल एग्जाम की बात कर लेते हैं, फिर आगे की बात करेंगे। तो यहाँ पर साफ साफ आप सभी देख पा रहे हो स्नातक प्रथम खंड 2022 एवं स्नातक द्वितीय खंड 2022। तो यहाँ पर देख सकते हो निर्देशानुसार सूचित किया जाता है कि प्रायोगिक मतलब होता है प्रैक्टिकल तथा मौखिक परीक्षा के संचालन संपन्न कराने हेतु महाविद्यालय के परीक्षा केंद्र तथा आपको केंद्राधीक्षक के रूप में नियुक्त किया गया है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो आप सभी प्रायोगिक तथा मौखिक परीक्षाएं यानी कि आपकी प्रैक्टिकल परीक्षाएं जो हैं ये देख सकते हो प्यारे दोस्तों, यहाँ पर तीस, तीस नवंबर से प्रारंभ है, ठीक है। तीस नवंबर से लेके सात नवंबर यानी कि सात दिसंबर के अंदर निर्धारित किया गया है। आप सभी की प्रैक्टिकल परीक्षाएं 30 नवंबर से लेके 7 दिसंबर तक संपन्न कराया जाना है। प्रायोगिक परीक्षा कार्यक्रम यानी कि वो भी जारी कर दी गई है। तो मैं आपको यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो 30 नवंबर से लेके 7 दिसंबर के बीच आप सभी प्रैक्टिकल एग्जाम दे पाओगे। इसका प्रैक्टिकल एग्जाम सेंटर लिस्ट देख लो।
तो तो प्यारे दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हो centre list and programme for degree part one exam 2022 and degree part two exam 2022 honours तथा सब्सिडरी पेपर का प्रैक्टिकल एग्जाम सेंटर लिस्ट है ये। टीपी कॉलेज मधेपुरा में जो है टीपी कॉलेज मधेपुरा का सेंटर है। इसके बाद के बी वोमेंस कॉलेज मधेपुरा का सेंटर है। इसके बाद प्यारे दोस्तों केपी कॉलेज मुरलीगंज में जो है केपी कॉलेज मुरलीगंज का ही ये प्रैक्टिकल होगा। इसके बाद पार्वती साइंस कॉलेज मधेपुरा में पार्वती साइंस कॉलेज मधेपुरा का सेंटर है। इसके बाद all remaining college under Madhepura district, जी हाँ, जितने भी मधेपुरा डिस्ट्रिक्ट के अंदर कॉलेजेज हैं जो जिसका नाम इस लिस्ट में नहीं है, उनका जो है प्रैक्टिकल साइंस यानी कि पार्वती साइंस में प्रैक्टिकल परीक्षाएं होंगी। और पूर्णिया जोन के जितने भी कॉलेज आ रहे हैं वो भी पार्वती साइंस में ही अपना प्रैक्टिकल देंगे। इसके बाद B N M B college Madhepura में जो है B N M B college का सेंटर पड़ेगा। इसके बाद S A K N D college college Madhepura का सेंटर पड़ेगा, ठीक है। इसके बाद मधेपुरा कॉलेज मधेपुरा में पड़ेगा दोस्तों, मधेपुरा कॉलेज मधेपुरा का सेंटर पड़ेगा। वोमेन्स कॉलेज मधेपुरा का भी सेंटर पड़ेगा। इसके बाद यू बी के कॉलेज कर्मा में यू बी के कॉलेज कर्मा का, इसके बाद एस की डी ई कॉलेज उदा किशनगंज का सेंटर पड़ने वाला है। इसके बाद C M S C college Madhepura में जो है C M S C college Madhepura का सेंटर पड़ेगा। ये प्रैक्टिकल सेंटर की हम बात कर रहे हैं, ठीक है, एग्जाम सेंटर की बात नहीं कर रहे हैं। आदर्श कॉलेज, आदर्श कॉलेज मधेपुरा में जो है आदर्श कॉलेज मधेपुरा का ही सेंटर पड़ेगा। इसको R P M college, R P M college Tunihai में जो है आरपीएम कॉलेज तुनिहाई का सेंटर। इसको R P Y M degree degree college का सेंटर पड़ेगा कहाँ पे, आरपीएम कॉलेज में। इसके बाद एमएलटी कॉलेज सहरसा में पहले दोस्तों एमएलटी कॉलेज सहरसा का सेंटर। इसके बाद एमएचएम कॉलेज सोनबरसा का सेंटर पड़ेगा। इसके बाद आरएम कॉलेज सहरसा में जो है RM college Saharsa, evening college Saharsa का सेंटर पड़ेगा। इसके बाद S N S K S R K S college Saharsa में जो है S N S R K S college Saharsa का सेंटर पड़ेगा। इसके बाद इसके बाद प्यारे दोस्तों आर झा महिला कॉलेज सहरसा में आर झा महिला कॉलेज का सेंटर पड़ने वाला है। इसके बाद बी एस कॉलेज सिमरिया में बी एस कॉलेज सिमरिया का सेंटर पड़ेगा, सिमरा में, ठीक है। इसके बाद एल एन कॉलेज बंगाउन में जो है एल एन कॉलेज का सेंटर पड़ने वाला, बी एस एस कॉलेज सुपौल में बी एस एस कॉलेज का सेंटर पड़ेगा। इसके बाद एस एन एस महिला कॉलेज का, इसके बाद remaining college under Supaul district, ठीक है। इसके बाद ए एल वाई कॉलेज त्रिवेणीगंज में जो है A L Y college Triveniganj तो रहेगा ही, के एन डी कॉलेज राघोपुर रहेगा। इसके बाद A P Y college Triveniganj रहेगा, ठीक है। इसके बाद डिग्री कॉलेज सुपौल में डिग्री कॉलेज सुपौल का सेंटर रहेगा। इसके बाद L N M S college Birpur में एल एन एम एस कॉलेज का सेंटर रहेगा। इसके बाद एच पी एस कॉलेज में जो है एच पी एस कॉलेज का सेंटर रहेगा। ये हम बात कर रहे हैं साइंस सब्जेक्ट की, ठीक है, साइंस सब्जेक्ट की। साइंस सब्जेक्ट जो बच्चे साइंस रखे हुए हैं ऑनर्स पेपर या सब्सिडरी पेपर में, उनका सेंटर लिस्ट मैंने बता दिया। अब आर्ट्स की बात कर लेते हैं। तो प्यारे बच्चों यहाँ पर देख सकते हो आर्ट्स पेपर की बात करें तो साइकोलॉजी ऑनर्स तथा सब्सिडरी तथा जनरल में जो बच्चे रखे हैं उनकी परीक्षाएं जो है L N M S college Birpur में होंगी। तो यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पे आप साइकोलॉजी का भी देख लिया आपने, ज्योग्राफी, होम साइंस, ये सारे आपने देख लिया। मैं इसका पीडीएफ आपको जो है व्हाट्सएप ग्रुप में दे दूंगा। वीडियो काफ़ी लंबा हो चुका है प्यारे दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो में आपका सेंटर लिस्ट तथा एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए बताऊंगा, जिसके माध्यम से आप कुल मिलाकर एक मिनट में प्राप्त कर पाओगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye bye, take care, जय हिंद दोस्तों।